मैं कहता हूं कि आना जाना छोड़ चुके, पर्वों से नाता तोड़ चुके, रख कर पत्थर अपने दिलों पर घर से मुकड़े मोड़ चुके। किसका दिल करता है यारों घर का सुख चैन गंवाने को, फिर भी घर हम छोड़ आए हैं जीवन सफल बनाने के। नैन में मां के बसता सपनों में अब काबिल बन जाऊं, कर कर चिंता बूढ़ी हो गई कभी तो खुशी दिखलाऊं। बाप से मेरा चला ना जाता, बाप से मेरा चला ना जाता, फिर भी काम को जाता है और मेरा खर्चा भिजवाने को रोज वो काम पर जाता है। छत वो घर की टपक रही है, छत वो घर की टपक रही है जिसके नीचे सोते हैं, और जब जब बाहर हुआ मेरिट से मुझसे ज्यादा रोते हैं। पता है तुझको मेहनत मेरे कमी नहीं, पता है तुझको, पता है रब को कि मेहनत में मेरे कमी नहीं, और जीवन का जीवन क्या जीवन यारो जिसमें किस्मत से घनी नहीं। माना चलती कठिन परीक्षा, माना चलती कठिन परीक्षा, मेहनत मेरा हथियार है, गुरुओं से लेकर शिक्षा अर्जुन रण को तैयार है। सबर का मैया बांध ना टूटे, सबर का मैया बांध ना टूटे, गला किस्मत का गोटूंगा। चंद महीने बाकी है बस मां फौजी बनकर लौटूंगा, फौजी बनकर लौटूंगा। सर जमी है देश की आन बान शान, देश के भावी फौजियों को जय हिंद जय भारत। उम्मीद है सभी नौजवान बहुत ही अच्छे होंगे और मैदान को फतेह करने की जोश जुनून जज्बे के साथ फतेह कर रहे होंगे। आपके माता पिता आपसे बहुत उम्मीद लगाए बैठे हैं, उनकी उम्मीदों पे आपको खरा उतरना है। कर हर मैदान फतेह, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। आज का आपका जो पेपर होगा बहुत ही शानदार गजब का आज का आपका पेपर होने वाला है। फौज का original पेपर है ये होने वाला है। बहुत सारे नौजवान कहते हैं कि सर ट्रेडमैन के अंदर कैसे क्वेश्चन आते हैं। कंप्लीट original पेपर है, आप यहां पर देख सकते हैं। जीडी और ट्रेडमैन का जो original पेपर है वो आज के सेशन के अंदर डिस्कस किया जाएगा। ये सोल्जर ट्रेडमैन एट्थ पास का, सॉरी टेंथ पास का पेपर है, कटिहार का है, दानापुर जेडारो का। और आप ये भी देख सकते हैं हेडक्वार्टर लखनऊ का है, सोल्जर जनरल ड्यूटी का है, original पेपर है। दोनों के मिक्स क्वेश्चन आपको बाइलिंगुअल देखने को मिलेंगे। जो नौजवान इंग्लिश मीडियम से है उनको भी बहुत बेनिफिट है वो मिलने वाला है। और ट्रेडमैन के अंदर जो पास मार्क है आप देख सकते हैं बत्तीस अंक लाना आपको अनिवार्य है और जीडी के अंदर पैंतीस अंक लाना अनिवार्य है। क्या गुरुदेव इतने अंक लाने से काम बन जाएगा? नहीं बनेगा, नहीं बनेगा मेरे भाई। कम से कम जी जो ट्रेडमैन वाले सोल्जर है आपको 40 42 प्लस ही करना होगा, 42 प्लस ही आप मान के चलिए। और जो जीडी वाले सोल्जर है उनकी भी अलग-अलग मेरिट है वो बनती है। आप जब पेपर देकर आओगे तो आपको तुरंत बता दिया जाएगा कि हाँ अगर इतने क्वेश्चन आपके सही है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये पूरा original paper है, आपको अच्छी तरीके से नहीं दिखाई दे रहा है इसलिए कंप्लीट पेपर है वो टाइप करवा लिया है। आप देख सकते हैं डेविस कप का संबंध किससे है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया सबसे पहले, उस्ताद मंसूर किस मुगल शासक के राज्य के मशहूर चित्रकार, चित्रकार थे। ये ट्रेडमैन के क्वेश्चन है, ये जीडी के है। मौर्य साम्राज्य को किसने स्थापित किया था, रेगिस्तान किस देश में है, इंडिया गेट किस शहर में स्थित है, और, अ, निम्न में से पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च चोटी कौन सी है, सरदार सरोवर योजना किस नदी पर है। पूरा ये कंप्लीट original paper है। एक बार सभी नौजवान सेशन को दबा के लाइक करेंगे और दबा के सेशन को, अ, शेयर करेंगे। बिल्कुल रख बापू भरोसा तेरी सारी ख्वाहिश पूरी करूंगा, रख बापू भरोसा तेरी सारी ख्वाहिश पूरी करूंगा, सितारों वाली वर्दी पहन के पहला सैल्यूट तेरे नाम करूंगा। एक बार सेशन को दबा के शेयर कीजिए। पूरे 50 प्रश्नों का यह टेस्ट होगा। ओमार शीट है ये आपके पास होना चाहिए। इस टेस्ट का टारगेट है ये 40 प्लस का रहेगा। जिसके पास ओमार शीट नहीं है तो नीचे आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां से आप ओमार शीट को डाउनलोड कीजिए टेलीग्राम से और मार्केट से प्रतिलिपि फोटोकॉपी उसकी निकलवाइए और प्रैक्टिस कीजिए ज्यादा से ज्यादा। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे ग्राउंड और एग्जाम को अच्छी रैंक के साथ फतेह करोगे। हाँ जी भाई, सभी को जय हिंद। हमारे साथ देश के भावी फौजी धर्मेंद्र सिसोदिया, आकाश कलरक, फ्यूचर फौजी जगदीश, विवेक कुमार, मंटू कुमार, Chetram Gujjar, Indian army Ashok A K forty seven, Jairam Vishal, Rohit Kumar, Neeraj, सभी देश के भावी फौजियों को जय हिंद, जय भारत। तो चलिए आगाज करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए। डेविस कप का संबंध है ये किस से है? ऑप्शन है आपके पास badminton, squash, lawn tennis, table tennis. बताइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे आ गया है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और फौज के बहुत से पेपरों में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसा नहीं सोचना है कि हाँ गुरुदेव ये आर्मी जीडी या ट्रेडमैन के अंदर पूछा गया है तो ये हमारे ट्रेड में नहीं आएगा। जो भी आपका ट्रेड है, चाहे क्लर्क हो, टेक्निकल हो, नर्सिंग हो, टीए या ह्यूमन मिलिट्री पुलिस वाले, मेरी बहनें भी ध्यान रखना, आप बहुत ज्यादा कमेंट करते हो कि सर आप गर्ल्स के बारे में नहीं बताते।
जो ये जीडी रैली भर्ती का जो पेपर होता है ना, सेम ही आपका पैटर्न होता है। सेम अगर एक डेट को पेपर होगा तो सेम ही पूछा जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका पेपर अलग बनेगा, इनका अलग बनेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आपको घबराना नहीं है, बस जज्बे के साथ आप मेहनत कीजिए। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा, बहुत सारे नौजवान है वो कंफ्यूज है, बहुत सारे नौजवान कंफ्यूज है। ऑप्शन इसका बिल्कुल सी जो नौजवान बता रहे हैं लॉन टेनिस, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। डेविस कप का संबंध किससे है? लॉन टेनिस से है, ये आपको ध्यान रखना है। और बिल्कुल क्लास अभी स्टार्ट हुई है और 1000 प्लस देश के भावी फौजी पहुंच चुके हैं। आप सभी का दिल से धन्यवाद। बस आप मेहनत करते रहिए, हमारे साथ इसी प्रकार बने रहिए, कोई भी आपको नहीं रोक सकता। क्वेश्चन कहता है इनकलाब जिंदाबाद का नारा प्रथम बार किसके द्वारा दिया गया? आर्मी जीडी आर्मी ट्रेडमैन के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है और किसी भी क्वेश्चन पे यह लिखा हुआ नहीं रहता कि यह क्वेश्चन जीडी या ट्रेडमैन में पूछा जाएगा तो टेक्निकल में नहीं आएगा। क्वेश्चन है वो कैसा भी आ सकता है। हम आपका सिलेबस का वीडियो भी बनाएंगे कि कौन-कौन से ऐसे चैप्टर है जहां से क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं। बिल्कुल क्या बात है, शाबाश। इनकलाब जिंदाबाद का नारा आप सभी ने राइट बताया है, ऑप्शन सी। भगत सिंह शहीद आजम भी कहा जाता है। ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। और स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है उस्ताद मंसूर किस मुगल शासक के राज्य में मशहूर चित्रकार थे? हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। उस्ताद मंसूर किस मुगल शासक के राज्य में मशहूर चित्रकार थे? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और दबा के सेशन को शेयर कीजिए। 2000 देश के भावी फौजी मां भारती के लाडले पहुंचना चाहिए। 2000 हो गए तो संडे को बहुत तकड़ी आपकी मैराथन क्लास भी रखी जाएगी, बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? उस्ताद मंसूर किस मुगल शासक के राज्य में मशहूर चित्रकार थे? आपके एग्जाम के लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और बिल्कुल शाबाश, आप सभी ने तूफान मचा रखा है। ऑप्शन इसका जो नौजवान ए बता रहे हैं उनका गलत है ऑप्शन, बिल्कुल शाबाश। जो नौजवान सी बता रहे हैं जहांगीर, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। जहांगीर के बचपन का नाम सलीम आपको ध्यान रखना है। शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम, ये भी आपको ध्यान रखना है। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। अकबर का मकबरा सिकंदरा में आप याद रख सकते हैं, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में आप याद रख सकते हैं। इनसे रिलेटेड ही क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछे जाएंगे, ज्यादा हार्ड पेपर नहीं पूछा जाता है। असली जो कंपटीशन है वो आपका है। अभी जो आप फिजिकल के अंदर जो पसीना बहा रहे हो ना, अगर इस मैदान को आपने फतेह किया तो एग्जाम के अंदर ज्यादा आपको परेशानी नहीं आएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में कुत्तों की सबसे छोटी प्रजाति कौन सी है बताइए? शिव टज्जू, प्रोमेनियन, चीहू, आहुआ और स्पेनियल। बताइए कुत्तों की सबसे छोटी प्रजाति आप सभी देश के भावी फौजियों को बताना है। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सभी नौजवान बताएंगे भाई इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। बताइए मेरे देश के लाडलो, इतना टाइम थोड़ी लगता है यार, क्वेश्चन को देखते ही उड़ा देना चाहिए, इतना समय नहीं लगना चाहिए। बिल्कुल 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 ऑप्शन इसका होगा जो नौजवान गलत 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 गलत। ऑप्शन इसका देखते हैं किसने राइट बताया है, नाम भी लेते हैं, पहले हम देखते हैं राइट आंसर क्या होगा। चलिए, मंजीत सीताराम गुज्जर ने बिल्कुल राइट बताया है, शाबाश। और डिलू गुज्जर भिवानी, डिलू गुज्जर कहां गया? अरे गुज्जर क्या बात है, भिवानी डिलू गुज्जर ने बिल्कुल राइट बताया है। सुमन कुमार ने भी सही बताया है। विकास कलरक, विशाल आर्मी लवर, मंजीत गुज्जर, बिल्कुल क्या बात है भाई, आज तो गुजरों ने झंडे गाड़ रखे हैं, शाबाश। ऑप्शन इसका सी राइट होने वाला है, चीहू आहुआ। ध्यान रखना विश्व में कुत्तों की सबसे छोटी प्रजाति आपको पूछा है, क्लियर है, चीहू आहुआ है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। फौज के पेपर में ध्यान रखना लगभग 30% क्वेश्चन, 30 से 40% क्वेश्चन है, 40 नहीं 50% ही आप मान के चलिए, जहां तक हमारा अनुभव है क्वेश्चन रिपीट होते हैं, 50 या 60% क्वेश्चन रिपीट होते हैं और 30 से 40% क्वेश्चन है जो अलग आ सकते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से ब्राजील की राजधानी कौन सी है? बीजिंग, ब्रासीलिया, टोक्यो, काबुल। बताइए ब्राजील की राजधानी आप सभी देश के भावी फौजियों को बताना है। और बिल्कुल 1300 नौजवान पहुंच गए हैं। एक बार अपनी उपस्थिति दर्ज करवाइए, सेशन को लाइक कीजिए और जो नौजवान आज पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छी अच्छी मैराथन क्लासें हैं वो आपको देखने को मिलेगी। बिल्कुल बिल्कुल शाबाश। चलिए चलिए क्या बात है, एक नौजवान गुस्सा भी कर रहा है, दिखते नहीं मास्टर जी आजकल। अच्छा आदर्श सोनू, अरे कहां नहीं दिखते मेरे भाई, फौजी मनो उसके बाद घर आएंगे सीधा आपके। ब्राजील की राजधानी कौन सी है? तो बिल्कुल ऑप्शन इसका जो नौजवान बी बता रहे हैं ब्रासीलिया, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। ऑप्शन बी इसका राइट होगा। ये original paper है, ध्यान रखना, ज्यादा हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं ताकि आपको एक पता चल जाए कि किस अकॉर्डिंग आपको तैयारी अपनी जारी रखना है। क्लियर है। उन्नीस में दक्षिण अफ्रीका के पहले श्याम वर्ण के राष्ट्रपति बनने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? बताइए। ऑप्शन है आपके सामने Robert Mugabe, Milton Abbott, Nelson Mandela, Desmond Tutu. इसमें कुछ भी चेंज नहीं किया गया है, सेम डीटो ये फौज के पेपर में पूछा गया पूरा पेपर है। बताइए। हाँ जी भाई, सीकर से हैं। अच्छा अच्छा, बहुत कम समय है आपके पास, अब आपके रैली का आगाज होने वाला है 29 सितंबर से, तो अच्छी मेहनत कीजिए जोश जुनून जज्बे के साथ। चलिए, हम भी सीकर के अंदर बहुत अच्छा प्लान हम कर रहे थे आप सभी के लिए, लेकिन संडे को वहां टूर्नामेंट आ गया तो थोड़ी दिक्कत हो गई। फिर क्या आपकी भर्ती नजदीक है, ओलंपिक है ना वहां पे संडे को। चलिए, इसका राइट आंसर होगा बिल्कुल शाबाश ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं नेल्सन मंडेला, वो बिल्कुल राइट बता रहे। अश्वेत राष्ट्रपति अगर पूछा जाए तो नेल्सन मंडेला आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? यूरोप, उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका। सबसे छोटा महाद्वीप आपको बताना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बताइए मेरे देश के भावी फौजियों, और सेशन को शेयर कीजिए यार, आप तो 1300 पे अटक गए। अरे नहीं गुरुदेव, अभी बुलाते हैं, ससुरे कहां चले गए, बुलाइए भाई फटाफट। चलिए चलिए सर, 21 का फिजिकल है, बहुत बहुत बधाई, जरूर आप मैदान को फतेह करोगे, निश्चिंत रहिए। जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं अक्सर वही लोग मंजिल तक पहुंचते हैं। बस हिम्मत नहीं हारना है, जज्बे के साथ आपको लगे रहना है। सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया, और बड़ा कौन सा है? बड़ा एशिया है। दो नंबर का कौन सा है? अफ्रीका है। बस इतना ध्यान रखना है, इनसे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश दिया, बताइए कहां दिया? सांची के अंदर, सारनाथ में, पाटलिपुत्र, वैशाली। गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश दिया, बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सभी नौजवान बताएंगे भाई इसका राइट आंसर क्या होगा, बताइए। DP Kumar, army girl Monika, आप भूल गए हैं क्या? अरे मेरी बहन किसको भूल गए, आपको कैसे भूल सकते हैं। विवेक कुमार, रेखा कंवर, समर सिंह देशी बॉय, सर मुजफ्फरपुर कब है रैली? सुशांत, वो तो मेरे भाई आपको चेक करना होगा ऑफिशियल साइट पर। धर्मेंद्र सिसोदिया, योगेंद्र, बिल्कुल क्या बात है, आपने तो धुआं धुआं कर रखा है। ऑप्शन इसका जो नौजवान बी बता रहे हैं सारनाथ, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट होगा, शाबाश। नेक्स्ट है, मौर्य साम्राज्य को किसने स्थापित किया? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, हरिश्चंद्र। बताइए, सभी नौजवान बताएँगे राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, फटाफट बताइए। बताएँगे जितने भी मां भारती के लाडले देश के कोने कोने से जो नौजवान सुन रहे हैं, फटाफट बताइए। बिल्कुल हमारी शुभकामनाएँ, आशीर्वाद आपके साथ है। सर रोज रोज जीडी की क्लास लेते हैं, टेक्निकल की क्लास नहीं लेते। मेरे भाई आपको 500-700 रुपए खर्च करने में तो आपको दिक्कत आती है। टेक्निकल की कंप्लीट क्लास एप्लीकेशन के अंदर बहुत गजब तरीके से चल रही है। जो जुड़ गया उसका सिलेक्शन हो गया, और जो भी भटक रहा है उसका तो कैसे होगा आपको भी पता है। बताइए, जितना समय मिलता है करवाते हैं। कल भी पूरी कोशिश रहेगी क्योंकि फ्राइडे है, शुक्रवार को हम टेक्निकल का ही पेपर करवाते हैं यूट्यूब पे। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बाकी आपको थ्योरिकल रूप से अच्छे से पढ़ाई करना है कि हमें तो सारा मैटर एक जगह ही मिल जाए, इधर उधर भटकना ना पड़े, तो आप एप्लीकेशन के अंदर जा सकते हैं। बाकी अगर आपको भटकना पसंद है तो भटकिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। बिल्कुल बिल्कुल शाबाश। मौर्य साम्राज्य को किसने स्थापित किया? चंद्रगुप्त मौर्य। अब ध्यान रखना, 23 फरवरी 2020 का पेपर हुआ था ना, उसके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था और बहुत सारे नौजवान कंफ्यूज हुए थे। क्वेश्चन ये था, नोट करना जिसको नहीं पता है, क्वेश्चन इस प्रकार था कि सम्राट अशोक के सम्राट अशोक के पिता कौन थे? ऑप्शन भी आपको देंगे, सम्राट अशोक के पिता कौन थे, यह क्वेश्चन था। और इसके अंदर फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा बिंबिसार। आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। सेकंड ऑप्शन रहेगा आपका चंद्रगुप्त मौर्य। थर्ड ऑप्शन है यह आपका रहने वाला है बिंदुसार, और फोर्थ ऑप्शन है यह आपका रहने वाला है इनमें से कोई नहीं। बताइए सम्राट अशोक के पिता कौन थे? और उसमें बहुत सारे नौजवान कंफ्यूज होके गलत करके आए थे। बताइए फटाफट। और एक क्वेश्चन यहां से और भी तैयार होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था, यह भी पूछा जाता है फौज के पेपर में। तो बिल्कुल बताइए राइट आंसर क्या होगा। अच्छा अच्छा चलिए बहुत अच्छा। सी जो नौजवान बता रहे हैं बिंदुसार, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। सम्राट अशोक के पिता का नाम बिंदुसार, और बिंदुसार के पिता का नाम अगर पूछा जाए तो चंद्रगुप्त मौर्य। क्लियर है। अब एग्जाम के अंदर इस प्रकार भी आ सकता है कि अशोक के दादा का नाम या चंद्रगुप्त मौर्य के पोता कौन था, तो अशोक था। इनमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस शहर में भारतीय सैन्य अकादमी स्थित है?
बताइए। ऑप्शन है देहरादून, पुणे, दिल्ली, नागपुर। बताइए इंडियन मिलिट्री एकेडमी बताइए कहां स्थित है? देहरादून, पुणे, दिल्ली, नागपुर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और यह भी बताएंगे कि भारतीय सैन्य अकादमी की स्थापना है ये किस वर्ष हुई थी? इंडियन मिलिट्री एकेडमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी, यह भी आपको बताना है। और इसका राइट आंसर क्या होगा यह भी बताइए, सभी नौजवान बताएंगे। बिल्कुल बिल्कुल देहरादून, शाबाश। अब बताइए इसकी स्थापना किस वर्ष हुई? देहरादून आप सभी ने बिल्कुल राइट बताया है। इसकी स्थापना देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी की स्थापना है ये कब हुई बताइए। बिल्कुल एक नौजवान का बिल्कुल राइट आंसर आया है, पुखराज चौधरी आर्मी लवर। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद, आपने राइट आंसर बताया है। एक नौजवान ने 1925 बताया है जो कि सरासर गलत है, ऐसे काम नहीं चलेगा। और बिल्कुल अजय कुमार ने बिल्कुल राइट बताया है, शाबाश पुखराज। धर्मेंद्र भाई ने बिल्कुल सही बताया है, क्या बात है, अच्छी बात है। चलिए सूरज आकाश कलरक, बिल्कुल अब सभी नौजवानों ने तूफान मचा रखा है। अरे मेरे भाई 1945 में नहीं हुई थी, ध्यान रखना। कब हुई थी? 1932। क्लियर है, ये आपको ध्यान रखना है। ऐसे क्वेश्चन फौज के पेपर में पूछे जाएंगे, अगर यहां आप गलती कर रहे हो तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। नेक्स्ट है थार रेगिस्तान किस देश में स्थित है? नेपाल, भारत, इजिप्ट, मंगोलिया। थार रेगिस्तान किस देश में स्थित है ये आप सभी को बताना है। और बिल्कुल 1500 प्लस मां भारती के लाडले पहुंच चुके हैं। एक बार सभी नौजवान जोश जुनून जज्बे के साथ भारत माता का जयकारा लगाएंगे एक साथ, भारत माता की जय। चलिए थार रेगिस्तान किस देश में स्थित है? तो यह भारत में है। ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। और ध्यान रखना विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो माउंट एवरेस्ट है ये किस देश में है? नेपाल में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? Jaipur, Mumbai, Delhi, Agra. India Gate किस शहर में स्थित है ये आप सभी नौजवानों को बताना है। यह भी आपके फौज का फेवरेट ही क्वेश्चन है, ध्यान रखना। गेटवे ऑफ इंडिया और इंडिया गेट किसी ना किसी ट्रेड में हंड्रेड प्रतिशत ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। बताइए ठाकुर शिवम, विकास, आर्मी लवर, डिल्लू गुज्जर, आकाश कलरक, शिकराला जाट, क्या बात है। चलिए, इंडिया गेट कहां है? तो बिल्कुल ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं दिल्ली, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। ध्यान रखना हवा महल है ये जयपुर में है, ये भी आप सभी नौजवानों को ध्यान रखना है। हवा महल कहां है? जयपुर में है। मुंबई को ध्यान रखना भारत का बॉलीवुड कहा जाता है, भारत का बॉलीवुड और भारत का प्रवेश द्वार दोनों इंपॉर्टेंट है। भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो ध्यान रखना भारत का प्रवेश द्वार है ये मुंबई को, और भारत का बॉलीवुड सूती वस्त्रों की राजधानी भी मुंबई को कहा जाता है। ताजमहल कहां स्थित है? सीधा एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है, तो ध्यान रखना है ताजमहल है ये आगरा में स्थित है। क्लियर है? ओके गुरुदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी, कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ना। कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? कंचनजंगा, गंगा पर्वत, नंदा देवी, केटू। बताइए, देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है। आपको पूछा है संसार विश्व में आपको बताना है कि दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है। बताइए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल मंदसौर के चीते भी हमारे बीच आ चुके हैं। बुलाइए अपने चीतों को, कमी थोड़ी है चीतों की। एक बार सेशन को दबा के सभी योद्धा शेयर करेंगे। और अभी तक 500 नौजवान ऐसे हैं जिन्होंने लाइक वाले बटन पे AK47 नहीं चलाई है। फटाफट चलाइए। और इसका जो राइट आंसर होगा, देखते हैं कितने नौजवान राइट बताते हैं। और बिल्कुल आपने तूफान मचा रखा है। कुछ नौजवान ए बता रहे हैं, कुछ डी बता रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन इसका डी, डी के टू। ध्यान रखना 8611 मीटर इसकी ऊंचाई है। यह विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है के टू। ध्यान रखना, बहुत सारे नौजवान इसमें कंफ्यूज होते हैं। क्लियर है? ओके गुरुदेव। नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट है सरदार सरोवर योजना किस नदी पर स्थित है? गोदावरी, नर्मदा, कोसी, गंगा। बताइए सरदार सरोवर योजना किस नदी पर स्थित है? ये आप सभी देश के भावी फौजियों को बताना है। बिल्कुल बिल्कुल दीपक, आकाश। अरे भाई ये कौन है? आतंकवादी नाम लिख रखा है ससुरा। आतंकवादियों को साफ करने के लिए ही तो हम तैयारी कर रहे हैं। फोटो भी अच्छी लगा रखी है और नाम लिख रखा है आतंकवादी। नाम चेंज कर मेरे भाई, बढ़िया नाम लिखो यार, army lover, Indian army lover, या जो आपको नाम दिया है घर वालों ने वो नाम लिखिए।
पूजा सिंह डी बता रही थी, बिल्कुल शाबाश। आकाश कलरक, धर्मेंद्र सिसोदिया, बिट्टू कुमार, रामपाल गुज्जर, क्या बात है भाई, गुजरों का तो दबदबा है भाई अब की बार बहुत ज्यादा। बिल्कुल शाबाश। सरदार सरोवर योजना किस नदी पर है? नर्मदा। ऑप्शन इसका जो बी बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। वर्ध गंगा गोदावरी को कहा जाता है, बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है और फरक्का बांध पश्चिम बंगाल में गंगा नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप है, बताइए। The largest island in the world is Java, Greenland, Cuba, Madagascar. संसार का सबसे बड़ा द्वीप है, ये आपको बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, फटाफट बताएंगे। बताइए मेरे देश की आन बान शान, देश के भावी फौजी, फटाफट <coughs> बताइए भाई, बताइए, इतना समय नहीं लगना चाहिए। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त को बदलना सीखो। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त को बदलना सीखो। आप सभी के लिए मोटिवेशन है, एक बार सभी नौजवान सेशन को लाइक और शेयर करेंगे। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त को बदलना सीखो। मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो। मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो, क्योंकि समय वक्त किसी का इंतजार नहीं करता और जो अभी इस समय के साथ जो चल रहा है वो एक दिन इतिहास जरूर रचेगा। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा, संसार का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड। बिल्कुल <coughs> आप सभी ने राइट बताया है। पंद्रह में से कितने क्वेश्चन आपके बिल्कुल करेक्ट हुए हैं, पूरा का पूरा ये original paper है। तो बताइए कितना क्वेश्चन है वो आपके राइट हुआ है। जो नौजवान बाद में जुड़े हैं उनको एक बार दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं ये Katihar soldier tradesman eighth pass और ग्वालियर सोल्जर जनरल ड्यूटी का पूरा कंप्लीट ये original paper है। और ऐसे बहुत सारे original paper है वो army study application के अंदर ऑलरेडी अपलोड भी है। तो जो नौजवान अभी भी नहीं जुड़े हैं तो जुड़िए और कीजिए अपने सपनों को साकार। चलिए इसका जो राइट आंसर हो ही गया और आप सभी का स्कोर पंद्रह में से तेरह। इतना आसान पेपर था, इसके बाद भी कहीं ना कहीं नया डगमगा रही है। अभी भी लगता है आपकी तैयारी वीक है। बिल्कुल पंद्रह में से तेरह चौदह का स्कोर अच्छा है, लेकिन जो नौजवान नौ बता रहे हैं, आठ बता रहे हैं, आपका मेरे भाई अभी थोड़ी तैयारी वीक है, अच्छी तैयारी करो। बिल्कुल रणजीत सिंह चांडावत पंद्रह में से पंद्रह ठोक दिया है महाकाल का नाम लेके, बिल्कुल शाबाश। चलिए अब हम साइंस के क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन कहता है शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी होती है? जबड़ा, जांग, गर्दन, भुजा। बताइए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी आप सभी नौजवानों को बताना है, फटाफट।
How the जोश, अरे फौजी बनोगे? जी गुरुजी बिल्कुल बनेंगे। How the जोश, हाई सर, हमेशा जोश को हाई रखना है, ऐसे कम नहीं होना चाहिए। <coughs> बिल्कुल बिल्कुल। शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी है जबड़े की, मैंडिबल नाम है, ध्यान रखना। सबसे लंबी जांघ की है, यह भी आपको ध्यान रखना है। भुजा में कौन सी होती है? ह्यूमर्स होती है। नेक्स्ट है ओजोन का सूत्र है O three O two O four O. Ozone का <coughs> सूत्र आप सभी को बताना है, बताइए मेरे देश के भावी फौजियों। बिल्कुल ओ थ्री ऑप्शन इसका ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है सूर्य प्रकाश के सात रंगों का परिवर्णी शब्द है। ये क्वेश्चन मान के चलिए आपके फौज के पेपर में छप गया है। ये जो सूर्य के सात रंग है ना, इनसे डेफिनेट पूछा ही जाएगा, 101% पूछा जाएगा। अभी आपको बता रहे हैं, जब आपका पेपर होगा पूरा पेपर यहां पर सोल्व करवाएंगे। किसी ना किसी ट्रेड में ये जो सूर्य के सात रंग है ना, इनसे 101% क्वेश्चन है ये पूछा जाएगा। बताइए इसका राइट आंसर। ऑप्शन को अच्छी तरीके से रीड कीजिए, ऑप्शन को अच्छी तरीके से रीड कीजिए। सबको पढ़ने में एक समान लगता है, लेकिन स्पेलिंग का आपको यहां पर ध्यान रखना है। बताइए, और एक बार दबा के सेशन को शेयर कीजिए, और जिसने लाइक नहीं किया है लाइक कीजिए। हमारा मोटिवेशन बस यही है, जितने ज्यादा नौजवान होंगे सामने उतना ही ज्यादा हमें मोटिवेट मिलेगा। बिल्कुल देखिए, बहुत सारे नौजवान यहां पर भी आप सबको आता है, लेकिन जल्दीबाजी के अंदर क्या करते हो आप, गलती कर देते हो। ऑप्शन को अच्छी तरीके से रीड कीजिए। चलिए, कुछ बी बता रहे हैं, कुछ ए बता रहे। ए नहीं होगा भाई, ए तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता यार, ऐसे कैसे तुम तुक्का लगा रहे हो। चलिए बी ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब बी सही हो सकता है। V I B G Y O R, VIBGYOR, Beni आ है पनीला। बिल्कुल ऑप्शन इसका जो नौजवान बी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। सर मेरा फिजिकल नवंबर में है। बिल्कुल अच्छी बात है कि आप अभी से संभल गए और आपको पता चल गया कि कंपटीशन बहुत ज्यादा है। नवंबर में आपका फिजिकल है, लेकिन आप तैयारी में अभी से लग गए। आपके जज्बे को सलाम है हमारा। 101% कोई नहीं रोक सकता आपको सफल होने से। जनवरी में आपका एग्जाम होगा। <coughs> रतौंधी भोजन में किसकी कमी से होता है? Vitamin B, vitamin C, vitamin A, vitamin D. रतौंधी भोजन में किस <coughs> कमी से होता है? बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, फटाफट। और बिल्कुल 1700 देश के लाडले, मात्र 300 नौजवान कम है, 2000 का आपको टारगेट दिया था। आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं यार, हकीकत में। अभी <coughs> हमारी भी थोड़ी तबीयत इशू है, लेकिन हम भी फिर भी 90% 80% ठीक है, लेकिन एमएस गुरु की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है, उनके पेट में तकलीफ है। अभी वो डॉक्टर के पास गए हुए हैं, लेकिन उन्होंने हमें कहा कि सर मैं क्लास लूंगा, नौजवानों का पेपर करवाऊंगा। तो एक ये जज्बा होता है, ये जुनून होता है कि हाँ, क्योंकि हमें पता है कि बहुत मेहनत करनी पड़ती है, चाहे फिजिकल हो, रिटर्न हो, मेडिकल के अंदर भी धड़कने धक धक करती है कि कहीं रेफर मिल गया तो दिक्कत हो जाएगी, फिर टूटेगा नहीं, ये नहीं होगा। तो फाइनल जो एग्जाम तक नौजवान पहुंचता है ना, उसमें बहुत सारी कठिनाई, बहुत सालों की उसकी मेहनत होती है, तब जाके वो उस मुकाम तक पहुंचता है। तो मेहनत कीजिए आप सभी अच्छे से। रतौंधी भोजन में विटामिन ए ऑप्शन इसका जो सी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, विटामिन ए, ध्यान रखना, क्लियर है जी गुरुजी। बी से बेरी बेरी, सी से स्कर्वी, डी से रिकेट्स। नेक्स्ट है, निम्न में से प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है अंगूर, मछली, सेब, संतरा। बताइए प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। ऑप्शन है ये आप सभी के सामने है, क्लियर है? तो इन्हीं ऑप्शन में से आपको बताना है कि प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है। बताइए सभी नौजवान फटाफट। सर मेरा फिजिकल है ये कंप्लीट हो गया है और मेरा एग्जाम 16 अक्टूबर को है। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत बधाई, अच्छी मेहनत कीजिए, जरूर आप मैदान को फतेह करोगे। और निश्चिंत रहिए, जितना आपको मैटर दिया जा रहा है उतना पढ़ लीजिए, उसके बाहर कुछ भी नहीं जाने वाला है। बस मेहनत करते रहिए, सुबह हो चाहे शाम, जिस प्रकार आप फिजिकल के लिए पागल थे कि हाँ मुझे रनिंग करना है, फिजिकल क्लियर करना है, बस उसी जज्बे के साथ रिटर्न के लिए भी पूरी जी जान लगा दो कि हाँ चाहे सुबह हो चाहे दोपहर हो चाहे शाम हो, बस पढ़ाई करते रहिए। नींद लेना है तो बस किताब ऊपर रहनी चाहिए, नींद आनी चाहिए, वापस उठ जाओ, वापस पढ़ाई के अंदर लग जाओ। बस ज्यादा दिन की बात नहीं है, अगर ये एक डेढ़ महीना आपने संघर्ष कर लिया तो मेरे भाई जिंदगी बन जाएगी आपकी। इसलिए मेहनत करो। अभी ये ना सोचो यार फिजिकल हो गया, अभी रिटर्न 16 अक्टूबर है, थोड़ी चलते हैं दोस्तों के साथ गुटर गश्ती करके आते हैं। नहीं मेरे भाई, मेहनत करो। दोस्त भी ऐसे रखो जो आपको कहे कि हाँ यार तुम्हारा एग्जाम है, तैयारी कर। वो दोस्त ना रखो जो आपको ये कहते हैं कि हाँ अभी एग्जाम दूर है, चल आजा थोड़ी मार्केट में पाखियां करके आते हैं। वो मेरे भाई आपको असफल की ओर लेकर जाएंगे। जो सफल अच्छे जो दोस्त है ना वो बनाओ, ठीक है, और अच्छी मेहनत करो। जो आपसे क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम से रिलेटेड उनको अपने साथ रखो। क्लियर है? चलिए, <coughs> प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? तो बिल्कुल फिश। ऑप्शन इसका जो नौजवान बी बता रहे हैं मछली, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट है चूहे के जहर का रासायनिक नाम क्या है? Zinc oxide, potassium cyanide, lead nitrate, zinc phosphide. 101% नौजवान ये क्वेश्चन गलत करेंगे। देखते हैं सबसे पहले इसका राइट आंसर कौन बताता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, चूहे के जहर का रासायनिक नाम आपको बताना है, बताइए फटाफट। बिल्कुल बिल्कुल बताइए, देखते हैं कितने नौजवान इसका राइट आंसर बताते हैं फटाफट। रणजीत सिंह चांडावत ने लिखा है मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, बीजू सर की कहानी है। अच्छा अच्छा, चलिए <coughs> बिल्कुल 1800 देश के भावी फौजी हम पहुंचने वाले हैं, 200 नौजवान कम है, 200 हो गया तो शायद आज रात को हमें पैरासीटामोल टेबलेट नहीं लेनी होगी, हम ऐसे ही तैयार हो जाएंगे। शेयर करो दबा के, ग्रुप्स जितने भी हैं उनको हिला के रख दो कि आपका ध्यान किधर है, आपका original paper इधर है। चलिए बिल्कुल देखिए, बहुत सारे नौजवान यहां पर बी बता रहे हैं, ए बता रहे हैं, सी बता रहे हैं, नहीं, ओनली फॉर जिनका ऑप्शन डी राइट है वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। आप यहां पर भी अपना कंपटीशन देख सकते हैं। ऑप्शन जो डी बता रहा है जिंक फॉस्फोइड, वो बिल्कुल राइट बता रहा है। क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। नेक्स्ट है वायु में सबसे अधिक मात्रा किस गैस की होती है? बताइए। कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, पानी, नाइट्रोजन। वायु में सबसे अधिक मात्रा किस गैस की होती है, ये आप सभी भावी फौजियों को बताना है। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। और बिल्कुल 1800 प्लस मां भारती के लाडले पहुंच चुके हैं, 2000 हम पहुंचने ही वाले हैं। लेकिन लाइक अभी भी 400 ऐसे नौजवान हैं जो मकरागिरी कर रहे हैं। अरे मेरे भाई लाइक कर दो, लाइक का कोई पैसा नहीं मिलता, और मिलता भी है तो कौन से आपके बैंक से आता है, है ना, नहीं मिलता है। लाइक से हमें मोटिवेट मिलता है कि हाँ यार इतने नौजवानों ने हमारे सेशन को लाइक किया, हमारा सेशन जरूर इन्हें पसंद आता होगा, तभी इन्होंने लाइक किया होगा। और आपके लिए और अच्छी मेहनत करेंगे, संडे को और अच्छी मैराथन, इतनी शानदार मैराथन रखेंगे, आपका दिल खुश हो जाएगा कि सर मजा आ गया। चलिए, वायु में सबसे अधिक मात्रा किस गैस की होती है? तो बिल्कुल ऑप्शन आपने जो नौजवान डी बता रहे हैं नाइट्रोजन, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। कितने प्रतिशत होती है? 78% होती है, ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। वायु में ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत होता है? बीस पॉइंट निन्यानवे, लगभग 21% आपको ध्यान रखना है। बाकी 0.3% कार्बन डाइऑक्साइड होती है। क्लियर है?
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा तरल सबसे कम घनत्व का होता है? वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लेना। Very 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 important question है आपके एग्जाम के लिए और बहुत सारे नौजवान कंफ्यूज होते हैं। क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़िए। निम्न में से कौन सा तरल सबसे कम घनत्व का होता है? ऑप्शन है खारा पानी, ताजा पानी, पारा, पेट्रोल। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। देखते हैं आप सभी की तैयारी कैसी है, कितना पानी के अंदर हो, कितना पानी के बाहर। बताइए सभी नौजवान, जितने भी जो योद्धा जुड़े हैं हमारे साथ, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। <coughs> बताइए बताइए फटाफट। और बिल्कुल 1900 प्लस मां भारती के लाडले हम पहुंचने वाले हैं। आप सभी का दिल से धन्यवाद। जरूर आपका सिलेक्शन होगा, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। अपने माता पिता का नाम रोशन कीजिए और जो आपका सपना है उन सपनों को आप, उन सपनों तक आप पहुंचिए, उस मंजिल को आप फतेह कीजिए। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा तरल सबसे कम घनत्व का है। और बिल्कुल देखते हैं ऑप्शन जो सी बता रहे हैं उनका ये क्वेश्चन गलत है। अभी तक किसी भी नौजवान का राइट आंसर यहां पर नहीं आया है। ऐसी आपकी तैयारी रही तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। सर आपकी वॉइस मेरी <laughs> अरे वाह भाई, मौज कर दी आपने तो। चलिए अच्छी बात है, फिर आपको उसकी याद नहीं आएगी। चलिए बताइए इसका राइट आंसर। वो मजा नहीं है, वो जुनून नहीं है, वो कॉन्फिडेंस नहीं है। अरे गलत है तुम्हारा जवाब। बहुत कम ऐसे नौजवान है। सोपाल सिंह का बिल्कुल राइट है, विशाल आर्मी लवर का भी बिल्कुल राइट है। अब तक तो गूगल कर लेना चाहिए यार, इंग्लिश में भी आपको दे रखा है, आसानी से मिल जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल विकास फौजदार ने भी झंडे गाड़ रखे हैं, शाबाश, गजब की तैयारी है। अब बिल्कुल आपका राइट आ रहा है, सी वालों का गलत है। सी, अच्छा पारा क्यों बता रहे हो आप, ये बताइए पारा किस लिए बता रहे हैं? पारा कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। यहां पर क्वेश्चन में अलग चीज है, तरल सबसे कम घनत्व का होता है, तो बिल्कुल ऑप्शन डी पेट्रोल। जो नौजवान ऑप्शन डी बता रहे हैं पेट्रोल, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। तरल सबसे कम घनत्व होता है पेट्रोल का, सबसे ज्यादा होता है खारा पानी का, और कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है पारा। ये भी आपको ध्यान रखना है। और बिल्कुल हम 2000 का आंकड़ा छूने वाले हैं, लगता है आज तो पैरासिटामोल की कोई जरूरत नहीं है। 1932 बिल्कुल इंडियन मिलिट्री एकेडमी की स्थापना हुई थी और 1943 पहुंच चुके हैं। क्या बात है, गजब की तैयारी है। उन्नीस सौ अट्ठावन, क्या बात है। अरे यही जुनून जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या यहीं से सुनहरा कल भी निकलेगा।
बताइए दृष्टि भ्रम कौन सा है? इंद्रधनुष, चांदनी, प्रजामंडल, मृग तृष्णा। दृष्टि भ्रम कौन सा है? बताइए। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, फटाफट बताइए इसका राइट आंसर। दृष्टि भ्रम कौन सा है? क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, बताइए बताइए मेरे देश के भावी फौजियों, फटाफट। लगता है बहुत सारे नौजवान हमें खुश करने के लिए आए थे, वापस चले गए। अरे भाई कहां जा रहे हो तुम? हम्म? चलिए, दृष्टि भ्रम कौन सा है? तो मृग तृष्णा, ऑप्शन इसका डी राइट होगा, ध्यान रखना। क्लियर है? दृष्टि भ्रम, बिल्कुल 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 आप सभी ने राइट बताया है, मृग तृष्णा। नेक्स्ट है, शुष्क बर्फ का रासायनिक सूत्र क्या है? बताइए। Dry ice, H two O two, C O two, H two O, C O. शुष्क बर्फ का रासायनिक सूत्र आप सभी देश के भावी फौजियों को बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, फटाफट बताइए, फटाफट। तब तक हम गुरु को कॉल लगाते हैं कि डॉक्टर साहब ने चेक किया या नहीं। हाँ जी गुरुदेव, कहां पर हो? हाँ जी, कहां पहुंचे? अभी टाइम लग गया क्या? क्या बच्चे वेट कर रहे हैं आपका? अच्छा अच्छा, हम्म हम्म हम्म। चलिए चलिए, अभी टाइम लगेगा, नंबर नहीं आया होगा अभी, या डॉक्टर साहब है या नहीं? अच्छा अच्छा, चलो ठीक है तो फिर ओके ओके। शुष्क बर्फ का रासायनिक सूत्र, तो बिल्कुल ऑप्शन इसका जो नौजवान बी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, ऑप्शन बी CO2, ऑप्शन जो बी बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? समस्थानिक परमाणु में एक सम्मान होता है। बताइए, समस्थानिक परमाणु में एक सम्मान होता है, परमाणु भार, द्रव्यमान संख्या, न्यूट्रॉन संख्या, परमाणु क्रमांक, एटॉमिक नंबर। बताइए, समस्थानिक परमाणु में एक सम्मान होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो फटाफट बताएंगे सभी नौजवान इसका राइट आंसर है वो क्या होने वाला है। बताइए, जितने भी देश के लाडले हैं फटाफट बताएंगे।
सभी नौजवान बताएंगे। बिल्कुल बिल्कुल शाबाश। सर पुलिस की तैयारी, चलिए चलिए शाबाश। ऑप्शन इसका होगा डी राइट। बिल्कुल आकाश कलरक ने राइट बताया है। ऑप्शन डी राइट होगा, परमाणु क्रमांक, एटॉमिक नंबर। ध्यान रखना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट है, भारी हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है? दो, जीरो, एक, तीन। भारी हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। कितनी है बताइए, एप्लीकेशन में आपने पढ़ा होगा वन एच टू कितनी है, आप कहोगे एक है। ऑप्शन इसका सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट है, सोने का रासायनिक चिन्ह क्या है? A U G D F E A G. सोने का रासायनिक चिन्ह क्या है बताइए, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सभी देश के भावी फौजी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सोने का रासायनिक चिन्ह है ए यू, और इसका जो रासायनिक नाम होता है वो ओरम है, ध्यान रखना। क्लियर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ओरम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट है, वह परमाणु जिसका इलेक्ट्रॉन न तो कम हो सकता है और न ही बढ़ सकता है, क्या कहलाता है? धात्विक, अधात्विक, वायुमंडल, एक अक्रिय। वह परमाणु जिसका इलेक्ट्रॉन न तो कम हो सकता है और न ही बढ़ सकता है। हाँ भाई बिल्कुल, सोने का लेटिन नाम ओरम होता है, शाबाश। बताइए इसका राइट आंसर फटाफट। चलिए बिल्कुल शाबाश, ऑप्शन इसका डी राइट होगा, अक्रिय, एक अक्रिय। ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लेना, डायरेक्ट क्वेश्चन फौज के पेपर में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध जल का पीएच मान है अट्ठारह, चार, बारह, सात। शुद्ध जल का पीएच मान आपको बताना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बताइए सभी नौजवान, शुद्ध जल का पीएच मान, तो बिल्कुल शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है, ऑप्शन इसका डी बिल्कुल राइट होगा। अब सभी नौजवान बताएंगे, इसमें अपना स्कोर बताएंगे कि कितने क्वेश्चन है वो आपके राइट हुए हैं। सभी नौजवान बताएंगे, फटाफट बताएंगे। सभी नौजवान बताइए अपना स्कोर। और जो एमएस गुरु से बात हुई है वो इंफॉर्मेशन हम आपको दे देते हैं, क्षमा चाहते हैं, वैसे हम क्लास करवाना ही चाहते थे, वो डॉक्टर साहब के पास गए हुए हैं और उनका अभी नंबर नहीं आया है, भीड़ बहुत है, उनके पेट में तकलीफ है पिछले पाँच छह दिन से, तो वो प्रयास कर रहे थे ठीक होने का, लेकिन नहीं हुए। उन्होंने कहा था कि नंबर अगर जल्दी आ गया तो मैं क्लास ले लूंगा, अभी जस्ट बात हुई है। तो ये जो कंप्लीट पेपर है, मैथ भी है, आप आगे देख सकते हैं क्योंकि हमें वहां पर अब जाना होगा। तो ये कंप्लीट पेपर आपको हम इसका टोटल आंसर की, मैथ की भी क्या होने वाली है आपको भी प्रैक्टिस करना है। मैथ रीजनिंग के सारे क्वेश्चन एचडब्ल्यू के लिए है। तो कल सुबह तक ये कंप्लीट जो पेपर है, ये जो टेलीग्राम चैनल बना हुआ है जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लियर है। तो ये कंप्लीट पेपर और इसकी आंसर की भी आपको मिल जाएगी, तो आपको प्रैक्टिस करना है, क्लियर है। और कल भी आपका एक ओरिजिनल ही पेपर होने वाला है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो कल भी शाम सात पचास पे आप सभी को जरूर जुड़ना है और अपनी तैयारी को परखना है कि कैसी आपकी तैयारी है वो चल रही है। जो सब्जेक्ट वीक है उसे मजबूत कीजिए, क्योंकि अभी भी आपके पास समय है, आप अच्छी तैयारी कर सकते हो। जीडी वाले नौजवान ध्यान रखना, मैथ के कारण ही पीछे रहते हैं। जीके जीएस तो क्या होता है, रट्टा लगाने वाली चीज है, या पड़ोसी की बात सुनकर भी आप सही कर सकते हैं, क्लियर है। लेकिन मैथ है, इसको आपको मेरे भाई इसका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा तभी आप मैथ को सोल्व कर सकते हैं। तो मैथ का भी स्पेशल बैच एप्लीकेशन के अंदर है। कंप्लीट बैच जो नौजवान लेना चाहता है कि नहीं सर मुझे तो कंप्लीट लेना है, रात और दिन एक करना है, तो ये ऐलान जंग है, बैच बना हुआ है, रोजाना ऐप के अंदर भी टेस्ट अपलोड होता है और अगले वीक में all India ranking test paper भी आपका होगा। तो अच्छी मेहनत कीजिए मेरे भाई, जब मन बना लिया है कि मेरे को अब लगना ही है, बहुत दिन हो गया, तो बिल्कुल आप लग सकते हैं, क्लियर है। अच्छी मेहनत कीजिए, ज्यादा कोई पेपर हार्ड नहीं आता। किसी भी नौजवान का कोई भी क्वेश्चन है रैली से रिलेटेड है तो आप नीचे कमेंट्स कीजिए, या फिर बीजू सर army study के नाम से इंस्टाग्राम है, army study बीजू सर के नाम से इंस्टाग्राम आईडी है, तो वहां जाकर आप जुड़िए और ज़रूर वहां पर एक सैटरडे को आपका सेशन रखेंगे, लाइव सेशन, सभी से लाइव बात की जाएगी। अभी जाना army study बीजू सर के नाम से इंस्टाग्राम है, आप ही के लिए स्पेशल बनाया है ताकि आपसे लाइव वीडियो कॉल पे बात कर चुके, बात कर सके कि हाँ आपकी तैयारी कैसी चल रही है, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, किस अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है, तो ज़रूर आप जुड़िएगा, ठीक है। उम्मीद है आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। कौन सा ऐप है, army study live classes app है, प्ले स्टोर पे आसानी से आपको मिल जाएगा। अच्छी मेहनत कीजिए, अपने माता पिता का नाम रोशन कीजिए, जरूर आप मैदान को फतेह करोगे। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। बस इसी जोश जुनून जज्बे के साथ आप मेहनत करते रहिए, दलाल के चक्कर में नहीं पड़ना है। हंड्रेड वन प्रतिशत आप फौजी बनोगे इस बार। अपनी मेहनत पर विश्वास रखिए, जिस प्रकार आपने मेहनत की, सुबह शाम आपने रनिंग किया और आपने अपने ही दम के ऊपर, अपने ही कदमों के ऊपर आपने फिजिकल को फतेह किया है, अपने ही दम पे आप मेडिकल फिट करोगे और अपने ही आप अपनी ही मेहनत पर आप रिटर्न को भी जरूर क्वालिफाई करोगे। तो अच्छी मेहनत कीजिए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। कर हर मैदान फतेह। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। अगर आपका भी सपना है फौजी बनकर देश सेवा करना, तो हम आपके साथ हैं। आपके फिजिकल स्टार्ट होने वाले हैं, बाद में रिटर्न के लिए आपको समय बहुत कम मिलेगा। तो आज ही डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से army study live classes application. जी हां, army study के एक्सपर्ट योद्धा टीम ने आगाज किया है ऐलान जंग का। बिल्कुल बेसिक से जीरो से आपकी live classes test paper start हो गया है। तो बाद में तैयारी करने के लिए बिल्कुल भी समय आपको नहीं मिलेगा। तो आज ही अपनी तैयारियों के अंदर जोश, जुनून, जज्बे के साथ लग जाइए। ये वक्त, ये उम्र वापस नहीं आएगा। आपकी जीत की तैयारी कर रहे हैं हम और आपके माता पिता। जय हिंद। इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं।